Z5 app download करें और देखें पूरे एपिसोड बिल्कुल free.
बिन्नू पता है हमारे सपने में कौन आवा तो?
हाँ बोल। कौन?
वही जिन्हें देख के हमारी रोवाई छूट जाते हैं।
जरूर अम्मा आई होगी तेरे सपने में, उनको देख के रो सकती है तू।
अरे अम्मा कहीं आई है? अम्मा चौबीस घंटा हमारे आगे पीछे घूमती रहती हैं, सपना में कहीं आई है?
तो किसको देख के रोई थी तू?
दादाजी। और उन्हें देखते ही हम कस के एकदम लिपट पड़े। पता है दादाजी भी हमें बहुत याद करते हैं।
हाँ भाई, दादाजी की लाडली थी तू।
अरे लल्ला,
पापा, अरे पापा,
आ, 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 मेरी बच्ची। <laughs> खुश रहो खुश रहो खुश रहो।
बैठो बैठो। क्या बात है पापा, मतलब अचानक से आए गए?
अरे बेटा, तुम लोगों की याद खींच लाती है। <laughs> हाँ
और पापा ये छाता लेके क्यों घूम रहे हो? तो दादाजी का है ना।
हाँ बेटा वो,
पापा ये तो दादाजी को छाता है। हाँ जाको ऐसे लेके ना घूमो पापा, कहूँ अगर खोए गए ना तो बहुत दिक्कत हो जाइए।
हाँ बेटा। अरे बेटा, मैं इस छाते के काम से ही आया हूँ।
क्यों पापा, खराब हो गया है क्या? ठीक कराने आए हो?
अरे नहीं बेटा, पता नहीं कितने दिन लिखे हैं, कब तक मैं इस छाते का ध्यान रखूंगा।
कहीं पापा तुम सुबह सुबह बोलो ना। हाँ ऐसो है दो चार को ऊपर पहुंचाए के हम्म, जाइयो।
अरे बेटा, ये तुम लोगों का प्यार है, वरना मेरी तो उम्र हो गई है। ये छतरी जो है ना, बाबूजी की आखिरी निशानी है। इस छतरी के साथ बहुत यादें जुड़ी हुई है। मैं इस छतरी को यहाँ वहां तो बिल्कुल नहीं छोड़ सकता।
पापा हमें भी बताओ ना कौन कौन सी यादें जुड़ी है।
हम्म?
मैं तो आज बहुत free हूँ, सुन सकती हूँ।
बताओ ना।
अरे बेटा, तुम्हारे दादाजी को जब भी मौका मिलता था ना, इस छतरी से मेरी धुनाई करते थे।
हम्म।
सच में पापा, छाता को देख के ना बस दादाजी को चेहरा आंखन के सामने आए जाते हैं।
वैसे पापा ये छाता लेके क्यों घूम रहे हो आप? वैसे ही आपका कोई ठिकाना रहता नहीं है। इधर उधर घूम गई तो दादाजी ऊपर से नीचे आएंगे और आपके मुंह में घुसाएंगे और बटन दबाएंगे और छतरी खोल देंगे। उनकी फेवरेट छाता ही है।
लल्ला,
चुप हो जाओ ना, कहीं तो तुम बकबक करती हो।
अरे मैं इस छतरी की वजह से आया हूँ बेटा। अब इसकी जिम्मेदारी राजेश निभाएंगे बेटा, तुम ही संभालो इस छतरी को।
मतलब हम जे?
अरे बेटा, तुम अपने दादाजी से बहुत प्यार करती थी ना, तो बेटा इसको तुम संभाल के रखो, ठीक है?
हाँ पापा, तुम टेंशन ना लो, जाको अपनी जान से भी ज्यादा संभाल के रखे हैं हम।
Very good.
Z5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल free.